दोस्तों, यह पाठ जो है आपका यात्रा वृत्तांत है, यानी आपको पूछा जाएगा निबंध है, कहानी है, लेखक क्या है, यह यात्रा वृत्तांत है। पाठ का सारांश हम लोग कुछ इस प्रकार से पढ़ेंगे। सारांश से ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपको काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सारांश को आपको ध्यान से देखना है। दोस्तों, यह पाठ जो है जगदीश चंद्र माथुर जी वो सदानीरा वो सदानीरा शीर्षक निबंध के माध्यम से गंडक नदी को निमित्त बनाकर, यानी इसको एक आधार मान करके इन्होंने ये यात्रा वृत्तांत लिखे हैं। उसके किनारे की सांस्कृतिक और जीवन परिवार का अतरंग झांकी पेश करते हुए ये स्वयं गंडक नदी की तरह प्रवाहित दिखलाई पड़ता है। ये जो है गंडक नदी, ये पहली घटना जानिए कि सर्वप्रथम ये चंपारण की घटना है, ठीक है। क्षेत्र की प्राकृतिक वातावरण का वर्णन करते हुए उसकी एक अंग की मनोहरी अंकन करते हैं। ये जो है वहाँ पर जो गंडक के किनारे बसे हुए लोगों के जो सांस्कृतिक थे, कैसे रहते हैं, जीवन यापन कैसे करते हैं, इसके बारे में गूढ़ रहस्य जो है यहाँ पर चंद्र माथुर जी बताए, जगदीश चंद्र माथुर जी बताए हैं। तो ये आपका सारांश है, इसका pdf आपको ग्रुप में दे दिया जाएगा। सीधी सी हम बात करते हैं सब्जेक्टिव प्रश्न का, जो कि महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का प्रचंडता के बढ़ने का क्या कारण है? दोस्तों, चंपारण में जो बाढ़ आता है इसका बढ़ने का क्या कारण है? तो ध्यान रखिएगा, चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का जो है प्रमुख कारण है जंगल का कटना। वहाँ पे जंगल बहुत कम है, लकड़ी कटाई हो जाता है। जिस देखिए जंगल कटने से आप सोचिएगा कि कैसे बाढ़ आएगा। तो दोस्तों जहाँ पे अगर गाछ रहता है, उसका जड़ रहता है, वहाँ पे मिट्टी पकड़ बना रहता है। गाछ कटने के बाद मिट्टी वहाँ के हल्का हो जाता है और पानी से तुरंत वो क्या होता है, भसिया जाता है, यानी वो मतलब दह जाता है। इस वजह से है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है बाढ़ आते रहता है। अपनी जड़ों में थामे रहते हैं, नदियों को उन्मुक्त नया यौवन बनाने से रोकता है। उताल वृक्ष नदी के धाराओं की गति को भी संतुलित करने का काम करते हैं। यदि जल राशि नदी की सीमाओं से ज़्यादा हो जाती है तब बाढ़ आ जाती है। जब पानी जो है नदी में अधिक आ जाती है, बाँध जितना आता है उससे ऊपर आ जाते हैं, तो वही आपका बाढ़ का रूप ले लेते हैं। लेकिन जब बीच में उनकी शक्तियाँ को ललकारने वाली गगनचुंबी वन न हो तब नदियाँ प्रचंड काली का रूप धारण कर लेती है। मतलब अगर वहाँ पे जंगल झाड़ ना हो, वन ना हो, तो वहाँ पर जो है प्रचंड रूप ले लेते हैं, क्योंकि पानी तेज़ी से भागते हैं और अच्छे खासे मतलब क्या होता है, काफ़ी नुकसान पहुँचाते हैं। आज चंपारण में वृक्ष को काट कर कृषि युक्त समस्त भूमि बना दी गई है। अब उन्मुक्त नवयौवन को रोकने वाले कोई न रहा, इसलिए अपनी ताकत का एहसास कराती है। लगता है मानो मानव को कर्मों को रोकने के लिए, उसे दंड देने के लिए नदी में भयानक बाढ़ आते हैं। यानी मानव जो काम करते हैं वृक्ष को काट करके, उन्हें प्राकृतिक जो है खुद जो है उन्हें क्या करते हैं, दंडित करते हैं। दूसरा प्रश्न हम लोग का है, इतिहास की कृमि आई प्रक्रिया क्या आशय है, का क्या आशय है? क्रीमियाई प्रक्रिया के बारे में जान लेंगे। पारे को सोने में बदलने की एक प्रक्रिया है। यह जो प्रक्रिया क्या है, तो पारा जो होता है मरकरी को सोना में बदलने की यह एक प्रक्रिया है, जिसमें पारे के कुछ विलेपनों के साथ उच्च तापक्रम पर गर्म किया जाता है। लेखक ने पाठ के संदर्भ में क्रीमियाई प्रक्रिया का आशय देते हुए कहा है कि जिस प्रकार पारा दूसरे प्रकार का पदार्थ है और उसे कुछ पदार्थ के संगम से यानी मिला करके बिल्कुल भिन्न पदार्थ उद्भव मतलब बनाया जाता है। उसी तरह सुदूर दक्षिण की सांस्कृतिक और रक्त इस प्रदेश की निधि बनकर एक अन्य संस्कृति का निर्माण कर गए हैं। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में हम बात करेंगे, धागर शब्द का क्या आशय है। हमने ऑब्जेक्टिव में काफ़ी बार इसका प्रयोग किए थे, लेकिन हमने वहाँ पे नहीं बता पाए थे, तो अभी समझ लेते हैं। धागर शब्द का अर्थ होता है औराब भाषा में है, औराब भाषा में है धागर। भारे का मजदूर धागर एक आदिवासी जाति है। धागर जो है एक आदिवासी जाति है जिसे अठारहवीं शताब्दी के अंत में नील की खेती सिलसिले में दक्षिण बिहार के छोटा नागपुर में, याद है दक्षिण बिहार कहाँ पे, छोटा नागपुर पठार के चंपारण के इलाके में लाया गया था ये आदिवासी मजदूर को। धागर जाति आदिवासी जातियाँ औराव, मुंडा, लाहौर इत्यादि के वंशज हैं, ठीक है, लेकिन ये अपने आप को आदिवासी नहीं मानते हैं। धागर मिश्रित औराव भाषा में बात करते हैं और दूसरे साथ भोजपुरिया मधेसी भाषा में भी ये बात करते हैं। धागरों का सामाजिक जीवन बेहद उल्लासपूर्ण, स्त्री पुरुष ढलती शाम के मंद प्रकाश में अत्यंत मनोहरी सामूहिक नृत्य करती है, तो अच्छा खासा जीवन जीते हैं। गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेज ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली? चलिए, बहुत ही वीवीआई प्रश्न है। गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेज इसलिए दिलचस्पी नहीं ली क्योंकि वो जानता था कि दक्षिण बिहार की बागी विचारों का असर चंपारण में देर से पहुंचे। इस तरह चंपारण पर वर्षों तक ब्रिटिश साम्राज्य की छत्र छाया वाला शासन चलता रहा। वो अपना शासन बहुत दिनों तक चलाना चाहता था, इसीलिए वो हमेशा सोचता था कि गंगा पर जो है ऊपर पुल न बनाया जाए। ये हमेशा वो सोचते रहते थे, ठीक है। कौन सोचते रहते थे? तो वो अंग्रेज सोचते रहते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंपारण में शिक्षा की व्यवस्था के लिए गांधी जी ने क्या किए थे? चंपारण गांधी जी कब आए थे? तो अप्रैल 1917 में आए थे, ठीक है, किसान के समस्या को देखने के लिए। चंपारण में शिक्षा व्यवस्था के लिए गांधी जी ने अनेक काम किए, अनेक बच्चे के लिए शिक्षा का व्यवस्था लाए, मतलब बहुत सारे आर्थिक समस्या था उसे भी उन्होंने दूर करने का प्रयास किए थे और मतलब विद्यालय स्थापित करवाए थे मधुबनी का भितरवा में, मतलब कि यही सब बात आपको यहाँ पे देख लेना है। गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे? तो यहाँ से देखिए सभी का आंसर दिया गया है, आप वीडियो को रोक करके पढ़िए अच्छी तरह से। और pdf आपको पुंडलिक जी कौन थे, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी भी प्रश्न है। पुंडलिक जी भितरहवा आश्रम विद्यालय के शिक्षक थे। गांधी जी उन्हें बेलगांव से सन 1917 में बुलाया था शिक्षा देने और ग्रामीणों को भयरोहण के लिए। पुंडलिक जी गांधी जी के आदर्श सच्चे दिल से मानते वाल, मानने वाले बड़े ही निर्भय पुरुष थे। पहले एक कायदा था कि साहब जब आए तो गृहपति उसके घोड़े की लगाम पकड़े, एक दिन में जो समय बड़े अत्याचारों के, मतलब कि ये पुंडलिक जी कौन थे बात आपको बता दिया गया है। पुंडलिक जी गांधी जी से सखी निर्भीकता गांव वालों को दी, यही निर्भीकता चंपारण अभियान का सबसे बड़ी देन है।
वसुधरा भोगी मानव और धर्मात्म मनुष्य मानव एक ही सिक्के के दो पहलू क्या है? तो यहाँ पर भी आंसर दिया गया था। दोस्तों इसका pdf अगर आपको प्राप्त करना है, pdf आप लेना चाहते हैं तो pdf के लिए आपको क्या करना है, ग्रुप ज्वाइन हो जाना है, या आप गूगल पे आ जाना है, या किसी भी क्रोम साइट पे आ जाइए, सर्च कीजिए गूगल पे Madhav N C E R T classes. जैसे आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। होम पेज पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्लास 12th पे क्लिक करके अंदर जाना है। क्लास 12 पे क्लिक करने के बाद आपको रिफ्रेश लेना है। रिफ्रेश लेने के बाद आपको हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी पर जाना है। जो भी विषय आपको पढ़ना है उस विषय पे आप क्लिक करके जा सकते हैं। यहाँ आएंगे आपको ऑब्जेक्टिव पहले मिलेगा, फिर आपको सब्जेक्टिव का सोल्यूशन मिलेगा। यहाँ पे आप ओ सदानीरा सात पाठ पे क्लिक करते हैं, आपके सामने जब पूरा चैप्टर खुलकर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप सभी विषय की तैयारी कर सकते हैं। क्लास टेंथ में अगर आपके रिलेशन या कोई भी है तो उन्हें भी आप इसके बारे में जानकारी अवश्य दें। साथ ही क्लास डेली आप कर सकते हैं। एलेवेंथ में तो उन्हें भी दे सजेशन कि यहाँ पे आकर के वो daily free of cost class कर सकता है, नोट्स pdf भी प्राप्त कर सकता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। आपको यहाँ पे थोड़ा मैं जल्दबाजी में क्लास ले लेता हूँ या फिर क्या बोलने में वॉइस का जो भी प्रॉब्लम है भाई आप लोग से रिक्वेस्ट है please ज़रूर बताइए, जो कमियाँ हैं उसे आप ज़रूर बताएं और अच्छा कमेंट करके हमें मोटिवेट करें। धन्यवाद आपको यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, thank you.